हेलो गाईज वल्कम बैक टू अनेदर एपिसोड औफ क्रिकेट टॉक्स और आज की स्वीडियो में हम बात करने वाले हैं IPL 2020 को लेकर काफी इंट्रेस्टिंग काफी अच्छी काफी बड़ी खुसकवरी सामने निकलकार आ रही है और जिस खुसकवरी को सुनने के बाद आप भी खुस जरू से हो जाएंगे तो अगर आप भी मेरी तरह एक IPL फैन है क्रिकेट फैन है तो फटफट अभी सीडियो को लाइक कर दे साथी साथ IPL अपडेट लगातार पाते रहने के लिए जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करकर बैल एकन पर आल प्रेस करके रख लें तो दोस्तों हम यहाँ पर बात कर लेते हैं IPL की ये वाली निउस क्या है गाइस आपको बता दें इससे पहले मैंने भी आपको कई बार बताया है और बाकि सभी मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से ये खवर सामने निकल कर आई है कि IPL 2020 अगर होता है पैंडेमिक के दोरान तो जरूर से सौट होने वाला है फॉर्मेट में चेंज होने वाला है लेकिन अब BCCI के हवाले से ये खवर सामने निकल कर आ रही है कि IPL 2020 अगर होता है सेप्टेंबर अगस्त के मन्त में तो IPL पूरा होने वाला है फुल फॉर्मेट में होने वाला है तो बड़ी अच्छी खवर है लेकिन सबसे बड़ी बात तो यही है कि IPL 2020 हो भी पाता है या नहीं हो पाता है गाइस बात की जाए IPL से लेकर दूसरी बड़ी अपडेट को लेकर वो यहाँ पर यह है कि अभी जो चाइना वर्सिस इंडिया का जो माहौल चल रहा है वो तो आपको पता ही है जिसके बाद अब BCCI न है यहाँ पर वीवो IPL यानि जो वीवो स्पॉंसर से दे कर बैठा हुआ है IPL को और इनका जो कॉंट्रैक्ट है आने वाले चार साल का जो दो साल कंप्लीट हो चुका है और दो साल IPL को और भी स्पॉंसर करने वाले थे वीवो लेकिन अब इसके लिए BCCI की और से यह ख़वर सामने निकल कर आ रही है कि जल्दी इस वारे में मीटिंग होने वाली है निव इस्पॉंसर BCCI धूंडने वाली है और वीवो यानि चाइनीज कंपनी को प्रमोट नहीं करने वाली है तो ये भी बड़ी अच्छी ख़वर ह और देश भक्ती के लिए ये भी एक बड़ी बात है गैस तो ये तो रही IPL की दो बड़ी अच्छी निउस आपको क्या लगता है किस हिसाब से IPL 2020 सेप्टेंबर अगस्त के मन्त में हो सकता है अपनी राय अपनी उपीनिन अपना सुझाओ कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पता है और IPL से रिलेटेड लगातार अपडेट्स पाते रहने के लिए जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करकर बैले गन पर आल प्रैस करके रख लें धन्यवाद